इस वीडियो में बात करेंगे Zomato Share के बारे में। जोमेटो में अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है, आज के दिन हमें क्या परफॉर्मेंस देखने को मिला है, सारी चीज़ें कितना बाइंग हमें देखने को मिला है, डिलीवरी में कितना परसेंटेज उठाया गया, सारी चीज़ें एक एक करके हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। एंड अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। फिलहाल दोस्तों बात करेंगे Zomato Share में आज के दिन zero point nine zero percent का गिरावट जो है देखने को मिला, लगभग एक परसेंट से थोड़ा कम गिरावट, मतलब zero point nine zero percent गिरावट देखने को मिला। गैप अप ओपनिंग तो हुआ, बट ओपनिंग के बाद लगातार स्टॉक में गिरावट रहा, एकदम से बड़ा क्रैश कह सकते हो देखने को मिल गया ओपनिंग के बाद। एक सौ तैंतीस के ऊपर था, एक सौ चौंतीस का मतलब आसपास आज का जो भी कह सकते हो ओपन प्राइस एक सौ तैंतीस पॉइंट पैंसठ था, और जो कि एकदम से कह सकते हो कि आज का लो प्राइस, मतलब अगर हम बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आज का लो है एक सौ तीस का। एकदम से कह सकते हो गिरावट में लगातार जाता गया और एक सौ एकदम से इतना लो बना दिया एक सौ तीस पॉइंट कुछ। अब देखेंगे यहाँ पे फिलहाल बात करेंगे यहाँ पे, उसके बाद थोड़ा रिकवरी देखने को मिला, फिर से कह सकते हो कि लास्ट तक थोड़ा थोड़ा रिकवरी हमें देखने को मिला, बट खुलते ही ज़बरदस्त गिरावट स्टॉक में देखने को मिला। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके रिकवरी हमें देखने को मिला। बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में और सारी चीज़ें एक एक करके हम यहाँ पे देख लेते हैं। पिछले एक महीने में ग्यारह बारह परसेंट का तेज़ी स्टॉक में देखने को मिला है, साढ़े ग्यारह परसेंट का। पिछले पाँच दिन में चार परसेंट की तेज़ी और पिछले छः महीने में अगर हम बात करेंगे तो सत्तर परसेंट से भी ऊपर का तेज़ी। जैसे कि आपको पता है कि ज़बरदस्त Zomato Share में गिरावट हुआ था और उसके बाद जो है अभी थोड़ा थोड़ा रिकवर करते हुए नज़र आ रहा है हमें। और बाकी देखते हैं कहाँ तक रिकवर और कितना हद तक तेज़ी हमें देखने को मिलता है आने वाले टाइम में और भी यहाँ पे कुछ चीज़ें। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे आज के दिन डिलीवरी परसेंटेज और भी कुछ चीज़ें हमें देखेंगे क्या हमें देखने को मिल रहा है। Zomato Share में आज के दिन zero point nine zero percent गिरावट देखने को मिला, जहाँ पे प्रीवियस क्लोज था एक सौ तैंतीस पॉइंट तीस का, ओपन हुआ एक सौ तैंतीस पॉइंट पैंसठ पे और हाई लगाया एक सौ तैंतीस पॉइंट पैंसठ का। ओपन हुआ उसी वहीं उसका हाई है आज के दिन का, जहाँ पे ओपन हुआ वहीं उसका हाई है। लो लगा एक सौ तीस का, जो कि एक सौ तीस, एक सौ बत्तीस पे क्लोजिंग हमें देखने को मिला। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे मार्केट क्लोज होने के बाद भी nine thousand three hundred and fifty nine quantity buy side में लगा हुआ है ऑर्डर में। और उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें एट जनवरी का डिलीवरी पोजीशन हमें क्या देखने को मिला, या आज के दिन का डिलीवरी पोजीशन क्या था। क्वांटिटी टोटल ट्रेड कितना हुआ, तीन करोड़ नवासी लाख बारह हज़ार चार सौ तेईस क्वान्टिटी, तीन करोड़ नवासी लाख बारह हज़ार चार सौ तेईस क्वान्टिटी ट्रेड हुआ, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी कितना है एक करोड़ पचपन लाख पैंसठ हज़ार छः सौ आठ, एक करोड़ पचपन लाख पैंसठ हज़ार छः सौ आठ डिलीवरेबल क्वांटिटी है। लगभग यहाँ पे चालीस परसेंट का डिलीवरी में उठाया गया है माल आज के दिन, चालीस परसेंट का डिलीवरी में उठाया गया है क्वांटिटी आज के दिन। दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे Zomato Share में, आप देखेंगे यहाँ पे तो ज़बरदस्त माल उठाया गया है, कह सकते हो कि लगभग काफ़ी सारे स्टॉक में तो बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट का माल उठाया जा रहा है, बट यहाँ पे चालीस परसेंट का उठाया गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि ज़बरदस्त उठाया गया है। बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, देख लेते हैं वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे मार्केट के ऊपर देखेंगे तो आज के दिन और, और भी आगे हम कंटिन्यू करेंगे जोमेटो के ऊपर हमें क्या देखने को मिल रहा है अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए, सपोर्ट रेसिस्टेंस लेवल उसके भी ऊपर हम बात करेंगे।
बात करेंगे बैंक निफ्टी का आज के दिन मार्केट के ऊपर अगर हम बात करें इंडियन मार्केट का, तो बैंक निफ्टी में आज के दिन 1.47% का गिरावट जो है देखने को मिला और गैप डाउन ओपनिंग हुआ, फिर कह सकते हो प्रीवियस क्लोज के आसपास गया, फिर उसके बाद गिरावट लगातार रहा डाउन साइड में, एक बड़ा सा गिरावट देखने को मिला दो बजे के बाद। और बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी का, तो यहाँ पे भी हमें गिरावट देखने को मिला zero point nine one percent का। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे डायरेक्ट जोमेटो के आते हैं, जोमेटो के पॉइंट पे दोस्तों क्या हमें देखने को मिल रहा है। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, तो यहाँ पे वॉल्यूम भी आप देख सकते हो कुछ दिन पहले का लगातार हमें क्या वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है कुछ दिन से, जो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में देख लेते हैं, वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है और भी काफ़ी सारी चीज़ें। जोमेटो की अगर हम बात करेंगे अगले अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है उसके ऊपर हम देखेंगे। यहाँ पे सबसे पहला लेवल है डाउन साइड में सपोर्ट लेवल की अगर हम बात करेंगे, कुछ इतना का लेवल वन हंड्रेड एंड थर्टी का लेवल सबसे पहला सपोर्ट लेवल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इसके बाद नेक्स्ट सपोर्ट लेवल हमारा कुछ इतना का लेवल रहेगा जो कि है आप देखेंगे यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस पॉइंट तीस का लेवल। तो ये कुछ डाउन साइड में दो लेवल है सपोर्ट लेवल जो आप ध्यान दीजिएगा अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है तो। उसके बाद दोस्तों और भी लेवल्स है जो कि मैं ड्रॉ कर लेता हूँ एक और लेवल जो कि है यहाँ पे कुछ वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स का लेवल, ये आने वाले टाइम में आप ध्यान दे सकते हो। बाकी बात करेंगे और अप साइड के लेवल्स के बारे में जो कि क्या है one hundred and twenty six point fifty का लेवल लास्ट रहेगा डाउन साइड में। अप साइड के लिए अगर हम बात करेंगे सबसे पहला लेवल क्या बन रहा है तो उसके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहला लेवल हमारा कुछ इतना का लेवल रहेगा, आप देखेंगे यहाँ पे कुछ ये वाला लेवल one hundred and thirty three point sixty का लेवल, इसको अगर ये ब्रेक करता है नेक्स्ट लेवल के ऊपर हम बात कर लेते हैं। अप साइड के लिए जो नेक्स्ट लेवल रहेगा दोस्तों अगर हम बात करेंगे वो कुछ इतना का लेवल रहेगा, आप देखेंगे यहाँ पे अगर ये one thirty three point six मतलब सिक्सटी को ब्रेक करता है वन हंड्रेड एंड थर्टी फाइव का लेवल रहेगा, आप देखेंगे वन हंड्रेड एंड थर्टी फाइव का लेवल, और ये कुछ लेवल है अप साइड में। और दोस्तों अगर हम बात करेंगे इसको भी अगर ये ब्रेक कर देता है अप साइड में तो फिर आप कुछ यहाँ पे ध्यान दे सकते हो वन हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स के आसपास ये कुछ लेवल्स है। तो ये कुछ लेवल से आने वाले ट्रेडिंग सेशन में आप ध्यान दे सकते हो अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जोमेटो शेयर में। बाकी दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो आज के लिए कुछ इतना ही, और वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है, वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। कोई भी फाइनल डिसीजन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लीजिए। कोई भी अगर हम बात करेंगे अपने आप से सोचिए आपको क्या करना है, और फाइनल डिसीजन आपका ही होना चाहिए। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। This video is only for education purpose.